बड़ी खबर इस वक्त आ रही है रूस के सेनिकों की ट्रेनिंग का एक वीडियो अब सामने आया है जिसमें रूस के सेनिक बेलारूस में हत्यारों और बगतरवंकाडियों के साथ युदा भ्यास करते हुए दिखे हैं यानि रूस बेलारूस के रस्ते यूक्रेन पर हमले की तैयारी कर रहा है कहीं ऐसा तो नहीं कि यूक्रेनी सेना जितना खेरसान की तरफ बढ़ रही है वहीं बेलारूस से कीव को घेरने की साधिश रच रहे हैं व्लादिमीर पुतीन सोचने वाली बात है वहीं इरान को व्लादिमीर पुतीन भले ही बचाए या ना बचाएं लेकिन उनके सामने इस वक्त का सबसे बड़ा चैलेंज क्राइमिया बचाना है क्योंकि थरसान के बाद पुतीन की फौज बहुत ही कंफ्यूज हो चुकी है ऐसा बनाये जा रहा है क्राइमिया पर क्या पकड़ बनाये रख पाएंगे क्योंकि क्राइमिया और डॉनबास पुतीन के मनसूबों के लिए बहुत एहन है युक्रेंग जंग में आया टर्निंग पॉइंट खेर सौन बतास जैलिंस्की का जोश हाई खेर सौन हार्थ से बॉक्राइब पुतिन पुतिन का आखरी वार जंग जिताएगी जिर्कौन युक्रेंग जंग के दौरान रूस के राष्टपती व्लादिमिर पुतिन जोर का जटका भी जरा जोर से ही लगा है रूस युक्रेंग के खेर सौन में जंग हार चुका है पूरी दुनिया युक्रेंग के खेर सौन वदा को जंग का एक टरनिंग पॉइंट मान रही है जाहिर सी बात है कि खेर सौन भारने के बाद रूस के राष्टपती पुतिन घुसे में है युक्रेंग जंग के नौ महीनों के दौरान रूस युक्रेंग की वाज़ के खिलाफ परमाणू हथियारों को छोड़कर अपने हर खदरनाक हथियार को आजबा कर देख चुका है बावजूद इसके रूस को अभी तक युक्रेंग में वो काम्याबी नहीं मिल पाई है जिसकी उम्मीद उसे थी ऐसे सूरते हाल में रूसी सेना का खेरसान हारने का मतलब है कि अब रूस पूरी तरह से बैक फुट पर आ चुका है लहाज़ा अब राश्टपती पुतिन ने खेरसान की हार का बदला लेने के लिए युकरेन जंग के दोरान अपने तरकश के आखरी हथियार को आजबाने का फर्मान सुना दिया है इस से पहले हम आपको ये बताएं कि राश्टपती पुतिन अपने किस हथियार से युकरेन पर आखरी वार करने की तैयारी में है उससे पहले आपको यहां यह बताना जरूरी है कि रूस को खेरसान में मिली हार को आखिर क्यों इस जंग का टार्निंग पॉइंट माना जा रहा है खेरसान शहर में आती युकरेन सेना की गाड़ियां खेरसान के लोगों के साथ सेल्फिक हिच्वाता युकरेन सेना का एक जवान मोटर साइकल पर युकरेन की झंडे लगा कर शहर में घूंता एक नाजवान और खेर सौन को छोड़ कर जाने के बाद रूसी हत्यारों के जखीरे का निरिक्शन करते युकरेन की फौज के अधिकार ये वो तस्वीरे हैं जो इस हकीकत की तस्दीग कर रही हैं कि खेर सौन शेहर को रूस की सेना छोड़ कर जा चुकी है। दर असल खेर सौन के ज़्यादातर अलाके पर रूस ने युकरेन जंग के शुरुआती दोर में ही कबजा कर लिया था। लेहाजा रूसी सेना के खेर सौन छोड़ कर जाने के बाद शेहर के लोगों के साथ-साथ युकरेन के राश्वपती व्लादेमेर जेलिंस्की का भी जोश हाई है। राश्वपती जेलिंस्की के मुताबिक खेर्सन शेहर को छोडने से पहले रूसी फोज ने शेहर में जगा-जगा लेंड माइन्स और बूबी ट्राप्स पिछा दियें вибухотехніків, вже вилучено майже дві тисячі вибухонебезпечних предметів, мін, розтяжок, боєприпасів, які не розірвалися. Окупанти перед втечою з Херцовом знищили всю критичну інфраструктуру. Зв'язок, постачання води, тепла, електрики. У расистів всюди однакова мета – максимальне знущальність людей. Але все ми відновимо, повірте, хоч для цього потрібенний час, однак всім вже зрозуміло, результат буде наш. युक्राइन के राश्टपती Зеленські ने Херсон पतेह के लिए युक्राइन की पोज के हर एक जवान और अधिकारी का शुक्रिया अदा करते हुए कहा, कि अब वो बहुत जल्द ही, रुस्के कब्जे से युक्राइन के हर इलाके को आज़ाद कर्माएंगे. Дякую вам, воїни, за вашу стійкість, за вашу хоропрість. І я приєднуюсь до подяк і бажань, які вже отримували від херсонців наші бійці 28-ї, 63-ї окремих механізованих бригад та 59-ї окремої мотопіхотної бригади, наші розвідники, наші бійці Сил спеціальних операцій, нацгвардійці, молодці. Дякую всім за блискучий виконання завдань для звільнення Херсону. Буде так генічно, і в Мелітополі прийдемо до всіх наших міст і сіл Донбас. Обов'язково побачимо, як там в Криму українські сили зустрічатимуть з українськими прапорами, які там зберігають, які там сотнями будуть на вулицях, но в день звільнення. अब वहीं यूकरेन ने दावा किया है, कि रूस ने एक बार फिर खारकीव पर मिसाइद दागी है, जिसमें तीन तेज धमाके हुए हैं. तीन धमाकों की आवाज सुनाई देने के बाद, यूकरेन ने अलर्ट चारी किया है, कि फिर से शायद रूस की हरका फारकीव पर हो सकती है.